एंड में जाती जाते हैं उन्होंने ये बोला कि बच गया साला इस बार अगली बार नहीं छोड़ेंगे और फिर एक चैन कीच के 9th of July को सन्नी मेरे घर आता है और उसके बाद वो दो गुंडे भी बुलाता है मेरे घर सन्नी ने का था मैं तरको जान से मार दूमा इस पर शिल्पा ने का था सन्नी जो कहता है वो कर देता है अब तू बच के रही अब तो तू गया यह हो रही है कि मैं BJP का कारे करता हूं सुभाश ब्राला का आदमी हूं मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता कोई हम तो यही क करते हैं घूजगोरी एजेंट गीरी जान से मारने का सब काम करते हैं और वो बात सही भी है और 23 का तो उसने जान से मरवाई है अब फिलाल हम हिसार के पियले में मौझूद है और मैं आपको बता दू कि यहां पर हमारे साथ एक व्यक्ति मौझूद है जिनका यह आरोप है कि इनकी पतनी ने इनको पिटवाया और इनको जान से मरवाने की कोशिश करिया फिलाल इनोंने जो एफायर है वो दर्ज करवा दी गई है एक बार हम इनी से बात कर लेते हैं और क्या पूरा मामला है किस तरीके से इनके साथ मारपीट की गई कितने लोग थे और इनको ऐसा क्यों लगता है कि इनकी पतनी नहीं इने मरवाने की कोशिश करी है वो जान लेते हैं नमस्कार सर क्या नाम है आपका मेर नाम गोरव है जी तो कितने बज़े यह जो हाथसा है और कौन सी तारीक को आपके साथ हुआ था यह सुबह लगबग सबाच्छे वजे हुआ है 23 जनवरी को यह हाथसा हुआ है मंडे को तो तब आप मतब कहां जा रहे थी कहां पर यह हाथसा हुआ है मैं चूरू में पॉस्ट अफिस में काम करता हुआ तो मैं अपनी ड्यूटी पर जा रहा था तो यह इन्फरमेशन शिल्पा के पास या मेरी मदर के पास है कि मैं ओटो पकड़ के जाता हूँ मंडे को क्योंकि मेरी मदर वीड़ो है तो मैं उनका ध्यान रखने के लिए वी शिर्पा मेरी वाइफ है तो की ही बिएक बन्दा मेरा अ क् contributor mamma m इसाएट पर फोन पर बात करने की ऐक्तिंग करा है तो मेरी को थोड़ा फीशी लगा क्योंकि अगर आप उधर खड़े हैं तो आप उस डिरेक्शन में जाना जाते होंगे लेकिन जैसे ही मैं बोचा हूँ वो मेरी तरफ आगे हैं उसके बाद क्या हुआ कि जो मेरे लेफ्ट साइड गया उसने मेरे को बोला कि ओटो की निदेर में आएगा मैंने का मेरे को नहीं पता फिर उसने का कि भाई तरफ को भी ट्रेन से जाना है कहां जाना है मैंने का चूरू तो उसके बाद उसने बोला कि मेरे को सन्नी ने भेजा है शिलपा ने भेजा है और जितने पैसे वो मांगते हैं आप उसको पैसे देदो दोनों को पैसे दे, जितने पैसे सनी मांग रहा है, देदो, तो मैंने का मैटर कोट में है, कोट जो डील करेगा, वैसे ही होगा, क्योंकि लो है, इंडिया है, आप रहते हैं, लोग, इस पर उसने मेरे को धक्का दिया, और फिर उन लोगों ने मेरे को बेस्बूल बैट से हम अटाइक ना वोलेंट था कि 20-30 सेकंड में हो गया, और ये किसमिती की बात है कि 3-4 लोग सहर करें तो उन्होंने बचा लिया, वो इटे उठा गया है, तो वो भाग गये, एंड में जाती जाते हैं, उन्होंने ये बोला कि बच गया साला इस बार, अगली बार नहीं चोड जो पूलते हैं, और ये क्या बोला गया आपको सन्नी कोना एक बर बता दीजिए, सन्नी बिचोलिया, सन्नी महता टुहाना से, जो एक बुकी भी है, एक्स्टोर्शन का काम करता है, सन्नी और सन्नी बिचोलिया जिसने शादी करवाई थी, उसका और शिल्पा का साथ साल से गल्द संबन्ध थे उनको रेंडम किसी होस्पिटल में मिला था और उसके बाद से उन दोनों के संबन्ध थे और उसी ने ये काम करा है actually हुआ क्या है कि matter of the fact ये है कि 9th of July को सन्नी मेरे घर आता है और उसके बाद वो दो गुंडे भी बुलाता है मेरे घर पे यहां बैठे अभी इस वक्त यहां पर इसने दो गुंडे बुलाए और सन्नी ने का था मैं तरको जान से मार दूमा इस पर शिल्पा ने का था सन्नी जो कहता है वो कर देता है अब तू बच के रही अब तो तू गया ये बात हुई बैन क्या हुआ 18 जुलाई को हमारी कांसलिंग थी जाकल पुली स्टेशन शिल्पा क्योंकि जाकल की रहने वाले ये शिल्पा अरोड़ा तो उदर पे उसने पांच गुंडे बुलार के थे पुली स्टेशन में इटसल्फ बैन मेरी मदर ने ओन रिकोर्ड एस पी फतेवाद आस्ता मोदी जी को 29 अगस्त को लेटर दिया हुआ है सन्नी मेता नितिन मेता सिंद्वानी जो सन्नी का ब्रदर है दोनट वहना के है शिल्पा अरोण अरोड़ा जो शिल्पा का ब्रदर है अशो करोड़ा शिल्पा की फा शिल्पा सन्नी सुनीता इन तीनों ने फिर इन दे कोर्ट इटसेल्फ मेरे को का इदर से तू बचिया तेर को जान से मारूआ अच्छा तो मतलब लगातार इनको जो है जान से मारने की धंकी दी गई है इनकी पतनी के द्वारा और जो विचोलिया आपने बताया है सनी उनक 9th of August को क्योंकि action नहीं हुआ जिससे उसकी बात यह हो रही है कि मैं बीजेपी का कारे करता हूं सुभाश ब्राला का आदमी हूं मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता कोई हम तो यही काम करते हैं घूस गोरी एजेंट गीरी जान से मारने का सब काम करते हैं और वह बात सही भी है औ कि यह information इतनी private and confidential है कि not even my neighbors knows it कि मैं किस टेम जाता हूं कहां खड़ा होता हूं लोग इंतजार कर रहे हैं actually तो यही तो आप लोगी मिला सकते हैं जी तो आपके शादी कब हुई थी शादी एककिस अपरेल को हुई थी एककिस अपरेल साल बता दीजे पिछली दो जार बाइ तो जब से आपकी वाइफ आई हैं क्या तब से जगड़े वगएरा चल रहे हैं जगड़ा कुष निया उसके गल्थ संबनत है सन्नी के साथ यह है और कुछ मेंटर नहीं है देन उन्हों दहेज का केस किया है दहेज के केस में जो है कोट फैसला करेगा मैं इतना कह सकता हू कि शादी पर भी एक रुपया उन्होंने स्पेंट कर रहा है आप ऐसे किसी को जान से मार के तो नहीं चल सकता है इनकी बात बिलकुल सही है चाहे जो भी मैटर है अगर इन्होंने दहेज लिया भी है या नहीं भी लिया तो इस पूरे मामले पर जो केस है वो कोट में चल र पुलिस ने का आश्वासन दिया आपको पुलिस ने का अरेस्ट होंगे बहुत जल्द अरेस्ट होंगे एक बंदा CCTV फूटेज में भी आ रहा है जो चार में से अटेक कर रहा है वो प्रोवाइड कर वाजी गई है पुलिस को जो एक गुंडा को बुलाएगा तो उसका होसले इतने बुलंद हो गए है लाश्ट में हो जा जाते-जाते यही बोल चाहां है कि बच गया साला इस बार तो क्या आपको लगता है कि अभी आपको जान का खतुर में आहरेस्ट नहीं होते मैसेग आप कुछाते कि सुसाइटी के जो जो भी illegal काम करेगा किसी को जान से मारने कोशिश करेगा उसको arrest किया जाएगा court में पेश किया जाएगा court necessary सजा देगी जब तक वो भार गुम रहे हैं जब तक खत्रा है और moreover मेरी mother video है वो के लिए रहते हैं तो खत्रा और बढ़ जाता है हम तो चुनल चाहे है खत्रा मेरे क को यह information first of all तो किसी और को नहीं पता यह तो सिफ शिल्पा को पता थी उसने सन्नी को पताई और उन्होंने फिर प्रोफेशनल सायर करे तो यह information इतनी confidential है उसको भी पता थी then आप society को क्या message देना जाते हैं कोई भी किसी को भी जान से मार सकता है जब तक arrest नहीं होगा तब त सामने आने का क्या कारण भाए? मीडिया के सामने तो अपनी बात रखने का ही है ताकि सब तक कोचे बात जल से जल नहाए मिले. जी. तो फिलाल, आप सुन सकते हैं, PLA में ये जो परिवार है, ये रहता है, वर इतनी बेरह्मी से, इंको जो basketball का बैट होता है, उनसे मारा गया है, और इस व्कति का ये कहना है, उनको और इनकी जो पतनी है, उनको और इनकी माता जी को ही पता था कि ये उस वक्त पर कहां होते हैं और इस तरीके से उनके दुबारा इतनी धंकियां देने के बाद इन पर असल में हमला हो जाता है तो अगर जो दूसरा पक्ष है वो भी अपनी बात रखना चाहता है तो हमारे माध्यम से रख सकता है इस सेल्ट्रेंडिंग.com पहले कंपेर करो फिर शाप करो